Astro Tak में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। नमस्कार। कब मनाया जाएगा ओणम, जानिए इस पर्व से जुड़ी पौराणिक मान्यता और खास बातें। ओणम दक्षिण भारत का बहुत ही बड़ा और महत्वपूर्ण त्यौहार है। केरल और तमिलनाडु राज्य में इस पर्व को बहुत ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। मलयालम कैलेंडर के पहले यानी कि चिंगम महीने में ही ओणम मनाया जाता है। यह पर्व ज़्यादातर अगस्त सितंबर में पड़ता है और इसे 10 दिनों तक हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। मलयालम में इसे थिरुवोणम भी कहते हैं। ओणम पर घरों को फूलों और तोरण से सजाया जाता है। इस त्योहार की धूम को देखने देश और विदेश से लोग केरल पहुंचते हैं। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि इस साल कब मनाया जाएगा ओणम और क्या है इसका धार्मिक महत्व। पंचांग के अनुसार ओणम इस वर्ष 29 अगस्त मंगलवार को मनाया जाएगा। थिरुवोणम नक्षत्र 28 अगस्त को रात्रि में दो बजकर तैंतालीस मिनट पर शुरू होगा और 29 अगस्त को रात्रि में ग्यारह बजकर पचास मिनट पर इसका समापन होगा। इसलिए ओणम त्योहार 19 अगस्त मंगलवार को ही मनाया जाएगा। दक्षिण भारत के प्रमुख त्योहार ओणम को राजा महाबली के धरती पर आगमन की खुशी में मनाया जाता है। मान्यता है कि इसी दिन भगवान विष्णु ने वामन अवतार लिया था और दैत्यराज महाबली इसी दिन पाताल लोक से धरती पर आए थे। माना जाता है कि राजा बलि ओणम वाले दिन मलयाली घरों में जाकर अपनी प्रजा से मुलाकात करते हैं। उनके स्वागत और सत्कार के लिए ही घरों को फूलों और तोरण से सजाया जाता है। पौराणिक मान्यता के मुताबिक दैत्यराज महाबली की भक्ति से खुश होकर भगवान विष्णु ने उनको यह वरदान दिया था कि वह साल में एक दिन अपनी प्रजा से मिलने धरती पर जा सकते हैं। ओणम के दिन राजा महाबली के आगमन की खुशी में मलयाली लोग अपने घरों को फूलों से, तोरण और रंगोली आदि से सजाते हैं और इस दिन खीर, पूड़ी और सब्जी जैसे तरह-तरह के स्वादिष्ट पकवान बनाते हैं। इस त्योहार पर केरल में कथकली नृत्य, नौका दौड़ जैसे की कार्यक्रमों का आयोजन करते हैं। लोग एक दूसरे को मिठाई खिलाकर और उपहार देकर इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं। यह पर्व पूरे 10 दिनों तक मनाया जाता है। इसके पहले दिन को आतम और 10वें दिन को थिरु ओणम कहा जाता है। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नमस्कार, जय श्री कृष्णा।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।